नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है उसका पहले आंसर देने के बाद ओवरऑल पाम रीडिंग पर आएंगे। तो यहाँ पर आप सीए अभी तक करते आए हैं, यानी प्रैक्टिस भी की है, इसके रिगार्डिंग वर्क भी किया है, मेनली आप यहाँ पर जॉब करते आए हैं। जॉब में एकदम से आपको डिफ़िकल्टीज आई है और जॉब यहाँ पर क्विट हुआ है, तो आगे चल के जॉब करना, सीए प्रैक्टिस खुद की करना या स्पाउस से मिलकर के काम करना क्या आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा? तो यहाँ पर सबसे पहले बात की ऐसा हुआ ही क्यों? ऐसा दो कारणों से हुआ है। पहला रीज़न ये है कि आपका फर्स्ट फिंगर की लेंथ बहुत ज़्यादा लॉन्ग है बाकी फिंगर के कंपैरिजन में, और ये सेल्फ रिस्पेक्ट व्यक्ति के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। इस कंडीशन में ये लीडरशिप क्वालिटी बिल्ड करती है, जिसके कारण किसी समूह का अच्छा नेतृत्व कर पाना, लोगों से अच्छे तरीके से काम निकलवा पाना, अपने अंडर दूसरों को रख जीवन में अच्छे तरीके से ग्रोथ कर पाना, अपने knowledge, skills, specialisations, leadership qualities और मैनेजमेंट का उपयोग कर अपने किसी भी काम को सही अंजाम दे पाना, अपने ज्ञान पर पूरा भरोसा रहना, ये सारे कॉम्बिनेशन इस बात को कंफर्म करता है कि आपके पास ज्ञान में, योग्यता में या डिसीजन या रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग स्किल्स में किसी तरह की कोई कमी नहीं है। और जब किसी का फर्स्ट फिंगर इस तरीके से लॉन्ग हो और अगर ऐसे व्यक्ति को किसी के अंडर में काम करना पड़ रहा हो या बेफिजूल का सुनना पड़ रहा हो या बेबुनियाद इल्ज़ाम लग रहे हों या वो सारी चीज़ें जिसमें सेल्फ रिस्पेक्ट पे अगर बात आ जाए, तो वहाँ आप सिर्फ जॉब ही नहीं कहीं पर भी टिकेंगे नहीं ज़्यादा, जहाँ पर सेल्फ रिस्पेक्ट दाव पर अगर आ गया तो। क्योंकि जीवन में आपको पैसों से कहीं गुना ज़्यादा जो वैल्यू करेगा वो सेल्फ रिस्पेक्ट करेगा, आपकी खुद की वैल्यू करेगी, आपका खुद का अथॉरिटी करेगा। तो इसीलिए आप जैसे ज़्यादा तक हमेशा टॉप पोजीशन, अथॉरिटीज़ या बहुत ग्रेट या बड़े लेवल मैनेजमेंट के अकॉर्डिंगली वर्क करते हुए या इंडिपेंडेंटली वर्क करते हुए देखने को मिलते हैं। अधिकतर जितने भी लोग अभी तक सीईओ, डायरेक्टर, कमिश्नर्स या टॉप अथॉरिटी मैनेजमेंट में जो एक क्लास की पोजीशन या रैंक होती है, उन सब पे जितने भी लोग काम करते हैं उनमें 80% के आसपास तक जो होते हैं उनकी फर्स्ट फिंगर ऐसी ही लॉन्ग होती है। तो एक तो ये रीज़न है कि सेल्फ रिस्पेक्ट कहीं ना कहीं आपका हर्ट हुआ। दूसरा, इसमें सोने पे सुहागा जो बा-, आ, काम कर गया वो मंगल की रेखा कर गई, जिसने एग्रेशन आपको ख़राब दिया। और ये एग्रेशन आपके अंदर पहले से भी था, लेकिन अभी कहीं ना कहीं ये ज़्यादा फूट करके बाहर आ गया। तो इस तरीके का मंगल का कॉम्बिनेशन वो होता है जो इंडिकेट करता है कि आपको बहुत ज़्यादा कंप्रेस नहीं किया जा सकता। आप ऐसे हैं कि अगर आप कंप्रेस हो रहे हैं तो इतना बड़ा फूटेंगे कि जिसका कोई जवाब नहीं हो रहा। गुस्सा इसी कारण से आपका ऐसा है कि आपसे भी कंट्रोल नहीं होता है। वैसे ये हाई ब्लड प्रेशर का इशू डेफिनेटली यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है, बट मेरा दरख्वास्त रहेगा कि एग्रेशंस और इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशंस और बिना सोचे समझे किए गए काम, इन सारी चीज़ों से आपको नुकसान हो या ना हो, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एक प्रकार से एनजाइटी, टेंशन एंड वरीज आएगा। तो इन एनर्जीज़ को मेंटेन रखना हो, दो चीज़ कर सकते हैं। पहला, हनुमान चालीसा निरंतर करना चाहिए या हनुमान मंदिर में जाकर के दीप दान या दीप जलाना चाहिए। दूसरा, इस कंडीशन में नीम का पेड़ भी लगा सकते हैं या छत के ऊपर में हनुमान जी का झंडा भी रख सकते हैं। किसी भी दिशा में कोई उसमें दिक्कत परेशानी नहीं है। ये चीज़ें ऐसी रहेगी कि आपकी जो इतनी भी एनर्जीज़ हैं, घर में हो या बाहर में हो, सो उसको मेंटेन रखेगी। और उसमें से भी अगर सबसे स्पेसिफिक और यूनिक और बेस्ट रेमेडी है तो वो हनुमान चालीसा ही है। तो ये अगर काम करते हैं तो आपकी एनर्जी कभी भी डिस्टर्ब नहीं होगी, डिस्ट्रैक्ट नहीं होगी और इससे बार बार आपको एग्रेशंस या दूसरे सारी चीज़ें आकर के डिस्टर्ब नहीं करेगी, या जो हेल्थ इशू भी इन फ्यूचर हो सकता है वो टलेगा। तो ये दो चीज़ हो गई कंफर्म कि इन कारणों से बात बिगड़ी है। अब क्या करना चाहिए आगे? सबसे पहली बात कि आपके हथेली से शुक्र से किसी भी लकलाइन का कनेक्शन नहीं है, तो इस कंडीशन का ये मतलब होता है कि आप धूप बत्ती में काम कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी अपने खुद के रूल्स, रेगुलेशन, अथॉरिटीज़ या इंडिपेंडेंटली वर्क अगर करेंगे तो लाभ मिलेगा। पार्टनर से मिलकर और पार्टनर के अकॉर्डिंगली चलने से किसी भी तरह का लाभ नहीं है। और मोर ओवर धूप बत्ती में फ़िलहाल किसी भी तरह का भाग्य या सफलता का इंडिकेशंस नहीं है। दूसरी बात कि जो लक लाइन है आपकी, वो लक लाइन मून से स्टार्ट है, तो अच्छा खासा ये लक लाइन माना जाता है कि जि, जि, जिस भी तरीके का मन चाहिए काम करने के लिए या जिस भी तरह का मन किसी पोजीशन अथॉरिटी के लिए या पैसों के लिए चाहिए, वो वैसा काम बनता है, यानी मन के अकॉर्डिंगली काम होता है। लेकिन लक लाइन कहाँ रुक गई? माइंड लाइन पे, यानी अपने ही डिसीजंस के कारण अपने काम में परिवर्तन करेंगे, और जो कि अभी हो भी रहा है। फिर यहाँ से रेखा जो आपकी निकली है ये वाली, ये रेखा सीधे सैटर्न को टन, जो है कनेक्ट कर गई है। तो ये मेन कहाँ से निकली है? माइंड लाइन से। तो आप जो भी काम अपने खुद के बुद्धि, विवेक, बलबूते पर करेंगे, उन सबसे आपको जीवन में प्रसन्नता, उन्नति, खुशी और संतुष्टि मिलेगा। अभी तक का जीवन ऐसा था जिसमें भले ही पोजीशन अच्छा हो, पैसा अच्छा हो, लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं था। अब ऐसा होगा कि आपको भले ही पैसे भी कम हो लेकिन सेटिस्फेक्शन रहेगा, क्योंकि वो काम खुद का रहने वाला है। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात इसमें कि आपका डिसीज़न बिल्कुल सही साबित होगा, तो आप अपने खुद के बौद्धिक सक्षमता, खुद के गहन अध्ययन के अकॉर्डिंगली जो भी काम अब करेंगे उसमें सफलता मिलेगा। अब यहाँ पर आपका जो मरकरी लाइन है, जिसे बिजनेस लक लाइन कहते हैं, वो स्ट्रांगली आगे बढ़ रहा है। अदरवाइज़ ये क्या हो रहा था, इसमें ब्रेक आने लग रहे थे कि यहाँ पर एक हल्का सा यहाँ पर। तो ये जो ब्रेक्स होते हैं ये तभी आते हैं जब हम, हमारे पास योग्यता होती है और हम ध्यान नहीं दे पाते। तो मरकरी लाइन सिर्फ बिजनेस ही नहीं होती, हमारा स्किल्स, नॉलेज, लर्निंग और स्पेशलाइजेशन होता है। तो आपका ये सारी चीज़ें सीए फील्ड के अतिरिक्त आती है। सीए में जिन भी लोगों का success रेट बहुत हाई देखने को मिला या जिनकी सिग्नेचर की कीमत लाखों लाखों में बिकी है, उनमें दो इंडिकेशंस पाए गए। पहला, माइंड लाइन के ऊपर ट्रायंगल बनना, वो आपके हथेली में बन रहा है। ये क्या करता है, ये इनोवेटिव आइडियाज़ देता है। इस कंडीशन में मार्केट कैप्चरिंग स्ट्रेटजीज अच्छी होती है, कंपटीशन को बहुत जल्दी लूज़ कर पाते हैं और अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस और नॉलेज के बिहाफ पे अच्छा काम कर पाते हैं। तो आप दूसरों को बहुत मुनाफा दे पाएंगे। ये माइंड लाइन उस चीज़ को भी दर्शा रही है और उस मुनाफे से आपको बहुत मुनाफा होगा। ये इस तरीके का सर्कल यहाँ पर चलता है। पहला तो ये इंडिकेशन होता है। दूसरा, मरकरी के ऊपर मल्टीपल्स लाइन होती है, नहीं तो, अ, स्क्वायर, रेक्टेंगल, फिश ऐसे साइन होते हैं। फिश साइन तो नहीं है, बाकी सारे साइंस अवेलेबल हो रहे हैं। मल्टीपल्स लाइन अवेलेबल है। इस कंडीशन में मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज होता है, इंटेलिजेंसी अच्छी होती है, इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी होती है और बातों की गहराई को समझने की जो योग्यता मरकरी के पास होनी चाहिए वो आपके पास है। आप सिर्फ और सिर्फ ऊपरी परत पर ध्यान नहीं देते, अंदर जाते हैं, किसी बात के अंदर घुसते हैं। दूसरा, एक तो ये मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज और मल्टी एक प्रकार से अट्रैक्टिव पर्सनैलिटीज़ को रिप्रेजेंट भी कर रहा है। और इधर पे क्या हो गया कि आड़ी रेखाएं जो है मौजूद है, जिन्होंने विंडो साइन को क्रिएट कर दिया। विंडो साइन का फॉर्मेशन बहुत ही अच्छा माना जाता है। स्क्वायर जैसे फ़ायदे तो इसमें नहीं होते, लेकिन यह इस बात को कंफर्म करता है कि अगर आप मरकरी से रिलेटेड कोई भी काम करेंगे तो उसमें आपको मेहनत ज़्यादा रहेगी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ज़्यादा रहेगी, म-, एक तरीके से जो मनोरंजन या मज़े का समय होता है वो थोड़ा सा कम मिलेगा, लेकिन जीवन में धन, सम्मान, विकास, समृद्धि और काम बढ़ते रहना, अपॉर्चुनिटीज़ का प्यो-, प्रोमिनेंट साइन होता है विंडो सिंबल। तो आपके पास इतना काम आएगा मरकरी से रिलेटेड वर्क में कि आपसे संभाला नहीं जाएगा। तो आपको अपने अंडर में दूसरों को रखना पड़ेगा और एक फर्म चालू करना पड़ेगा इन फ्यूचर, वो इसका सिग्निफिकेंस है। तो मरकरी से रिलेटेड क्या काम हो गया, ये सीए तो सबसे पहले इसमें आता है, अकाउंटेंसी, फाइनेंशियल फील्ड, किसी भी तरह का business, independent work, self employment, consultancies, mediator, share market trading, digital marketing, sales management, ये सब मरकरी में आता है। और भी बहुत सारे आते हैं, लेकिन ये कुछ मेन कीज़ हैं। तो यहाँ पर ये कॉम्बिनेशन क्या इंडिकेट कर रहा है कि आंख बंद कर आप बिजनेस करिए।
और बिज़नेस कर सकते हैं और बिज़नेस में भी और स्पेसिफिक जाना है तो अपना सीए का, का जो प्रैक्टिस है या खुद का फर्म है वो डेफिनेटली आप इस्टेब्लिश करिए या इसके रिगार्डिंग वर्क करिए। लाइफ में बहुत पॉजिटिव चेंजेस होने को आया है, बहुत हाईली चांसेस है वापस जॉब में जाने की आपकी, क्योंकि अभी जो लक लाइन है इसमें क्या हो रहा है कि ब्रांचेज आकर के ऐड हो रही हैं और ये खुद भी जो लक लाइन है ये भी आगे बढ़ रहा है। तो अभी आपका बहुत हाईली अपॉर्चुनिटीज़ आने वाला है या आपका खुद भी मन होगा कि जॉब जो है कहीं ना कहीं प्रेफर कर लिया जाए, क्योंकि उसमें कंफर्टेबिलिटी ज़्यादा रहेगी आपको। अभी क्या है कि बाकी सारी चीज़ों में थोड़े रिस्क ज़्यादा लेने पड़ेंगे, बट ये जो अपॉर्चुनिटीज़ आएगी ये टेम्पररी ही रहेगी। ये अपॉर्चुनिटी लेने के बाद रिग्रेट ही महसूस होगा, क्योंकि ये लक लाइन सैटर्न को कनेक्ट कर ही नहीं रही है, तो सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। इसलिए मेजर रिस्क का समय है, ले लीजिए। आपके वैसे भी आउटर मार्स से बहुत स्ट्रांगली रेखाएँ निकल के आ रही हैं, जिन्हें पुण्य यहाँ पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं। तो इस, इस जन्म में बहुत ही संघर्ष भोगना पड़ता है। संघर्ष अगर नहीं भोग रहे हैं, मेहनत नहीं कर रहे हैं, तो परिस्थिति संघर्ष करवा ही देती है। तो इस रेखा को अच्छा माना जाता है, क्योंकि यह रेखा बहुत ही हार्ड वर्किंग नेचर या बहुत ही डेडिकेटेड पर्सनैलिटी देती है काम के प्रति, बहुत ही फोकस्ड, बहुत ही एक्सट्रीम वर्कोहॉलिक पर्सनैलिटीज़ क्रिएट होती है। तो वो हार्ड वर्क और डेडिकेशंस के कारण पोजीशन पे पहुंचते हैं बहुत अच्छे। तो ये मंगल और सूर्य मिल करके यहाँ पर महायोद्धा योग निर्मित करते हैं। अब सूर्य के ऊपर में हम देखेंगे तो सूर्य के ऊपर में आपके जो ट्रायंगल का साइन है उसकी अवेलेबिलिटी अच्छी है, लेकिन सिर्फ ट्रायंगल ही नहीं है ये, ये इधर भी एक क्रॉस है, इधर भी एक क्रॉस है, इधर भी एक क्रॉस है और एक इधर भी है। तो जॉब में तो सेटिस्फेक्शन रहने नहीं वाला, क्योंकि रीज़न ये रहेगा कि आप चाहे कितना भी कुछ कर लीजिए, आपको क्रेडिट रिवॉर्ड अवार्ड नहीं मिल पाता है, एक्सपेक्टेड गेन success नहीं मिल पाता है। अपने ही कलीग्स से, बॉसेस से, दूसरों से क्रिटिसिज्म या दोगलापन या चीटिंग जैसे योग निर्मित हो जाते हैं। लेकिन ये क्रॉसेस के साइन क्या कर रहे हैं, मजबूत कर रहे हैं आपको साइकोलॉजिकल वे से। और दूसरा ये ट्रस्ट इश्यूज भी बहुत क्रिएट करेंगे, तो बहुत ईजिली ट्रस्ट कर पाना आपके लिए फिर मुश्किल होगा। और बिज़नेस करते हैं तो ये सूर्य क्या करेंगे कि आपके अंडर में जो लोग काम करेंगे उन उनमें थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं मक्कारी लाएंगे, अगर क्रॉसेस के साइन तब तक रहते हैं, अदरवाइज इसका सजेशन आपको दे दिया जाएगा। बाकी ये यह क्रॉसेस के साइन उतना नेगेटिविटी असर उतना नेगेटिवली असर नहीं दे पाएंगे, क्योंकि अपर में बायफोर के, के साइंस की अवेलेबिलिटी है, इधर पे स्क्वायर्स के साइन भी हैं, जुपिटर भी अपने आप में वेल इस्टेब्लिश है, और लक लाइन का जो कनेक्शंस हैं वो आपके लाइफ लाइन से भी अटैच्ड हैं, जैसे लाइफ लाइन से लक लाइन निकल रही है, तो अपने मेहनत एफर्ट से आप एट the end success हो जाएंगे। बट अगर proper name fame respect goodwill चाहिए तो सन को पॉजिटिव रखना, इंप्रूव करना ज़रूरी है। और आपका भी काम जो है जॉब के रिगार्डिंग कंटिन्यू नहीं लग पाएगा, मन नहीं लग पाएगा।
काम नहीं बन पाएगा। तो इसलिए ये रेमेडी करने से क्या होगा कि फोकस, डेडिकेशंस और जिस भी तरह का रिवॉर्ड अवार्ड एक्सपेक्टेड गेन चाहिए वो सारी चीज़ें मिल पाएगी फिर। तो इसलिए बिज़नेस करना और अपने फील्ड से रिलेटेड ही वर्क करना सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है। फ़िलहाल आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की जो लेंथ है पाम के कंपैरिजन में लॉन्ग जा रही है। तो इस कंडीशन में डिटेल्ड एक एनालिटिकल पर्सनैलिटी को डिनोट करता है, यानी हर काम को सोच विचार के करना, अपने आप को प्री प्लान रखना, लाइफ में एक एक स्टेप फूक फूक करके रखना, पेशेंस अच्छा होना। लेकिन इसमें जो रिजल्ट्स है वो लॉन्ग फिंगर के आ ही नहीं पा रहे हैं। रीज़न दो है। पहला तो कि मंगल का कनेक्शन हार्ट लाइन से इतना स्ट्रॉन्ग है कि आपको बेचैन कर देता है, फुर्ती में काम करने के लिए बहुत प्रेरित करता है, और इस कंडीशन में आप एक्शन लेने के बाद सोच रहे हैं, जबकि आपका ये एटीट्यूड नहीं है या आपका पर्सनैलिटी नहीं है। अब इन सारी चीज़ों से क्या हो रहा है, अगर बारीकी से आप देखें तो आपके फिंगर पे अनेकों आड़ी रेखाओं की अवेलेबिलिटी आ रही है। इस तरह की जो आड़ी रेखाएं होती हैं कंफर्म करती हैं कि आपके इस कारण तो रिश्ते बनते बिगड़ते रहेंगे, और इन सारे चीज़ों से कुछ हो ना हो लेकिन नेगेटिविटी तो मेंटेलिटी में आएगा ही, थॉट्स में आएगा ही। तो इसीलिए आपको हनुमान चालीसा का सजेशन दिया गया है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। तो किसी भी तरह का नेगेटिविटी जो पिशाच है, पिशाच बाधा है, वो नहीं आता है। फिर ये चीज़ करना चाहिए तो एनर्जी सही जगह डायरेक्ट हो पाएगा। बाकी ओवरऑल जितना काम आप सोच विचार के दूरदर्शिता रख करके करते हैं उतना ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। लिटिल फिंगर की लेंथ थोड़ी तो शॉर्ट है, लेकिन किसी तरह का नेगेटिव इम्प्लीमेंटेशंस नहीं होगा क्योंकि मरकरी आपका अच्छा है। तो communication skills, marketing skills, work management, work manipulations और अपने बातों से बिगड़े से बिगड़े काम बनाने की योग्यता भी इस तरीके का मरकरी दे देता है। इसके अलावा फिंगर के जो नोट्स हैं वो डेवलप बिल्कुल भी क्लियर कट नहीं है, तो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी है। डिसीजंस लेने में कंफ्यूजन, डाउट्स बहुत होगा, इसीलिए दूसरे व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी। फेलेंजेस एंड इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है तो स्टेमिना, एनर्जी और रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। थंब का जो साइज़ है वो यहाँ पर आपका सशक्त है, हठी, मजबूत, ज़िद्दी किस्म का व्यक्तित्व यह देता है। यव का चिन्ह डेवलप अच्छा खासा जा रहा है तो सुख सुविधाओं में, मटेरियलिज्म में कोई कमी नहीं होती है। सेकंड फेलेंज की लेंथ अच्छी है तो वो इस कंडीशन में लॉजिकल स्ट्रेंथ पावर अच्छी होती है। वैसे भी इस तरीके का थंब लड़ाई झगड़े से दूर करवाता है, बट वही जो बताया गया कि एग्रेशन आपको फूटता है तो उससे थोड़ा दिक्कत दिखाई दे रहा है। बट हम देखें तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन कोर्ट कचहरी के मामले से बचाता है जब भी थंब पे मांसल कम होता है तो।
पाम का स्ट्रक्चर आपका प्योर स्क्वेरिश है, तो यह एक हार्ड वर्किंग नेचर की निशानी हो जाता है। शारीरिक मानसिक किसी तरह के पराक्रम से पीछे नहीं हटते हैं। फर्स्ट फिंगर भले ही लॉन्ग है लेकिन आप डाउन टू अर्थ किस्म के रहेंगे। बहुत कम रिसोर्सेज में भी बहुत अच्छी जीवन शैली जीना या बहुत बड़े बड़े डिज़ायर या एम्बिशंस नहीं रखना या बहुत दिखावटीपन या शौकीन किस्म का व्यक्तित्व ना होना, ये कॉम्बिनेशन इसमें आता है। नेचर लवर रहते तो इसीलिए बहुत ही डाउन टू अर्थ रहना पसंद करते हैं, दूसरों की लाइफ में इंटरफेयर नहीं करते। इसके अलावा मंगल बहुत एक्टिव है पाम में। इस एनर्जी का अगर उपयोग अच्छा किया गया, जैसे फोकस होकर के कोई काम किया गया या डेडिकेटेड होकर, तो आप बड़े से बड़ा प्लानिंग भी सफल कर सकते हैं, डिसीजन भी सफल कर सकते हैं और कोई मकाम भी अच्छा पा सकते हैं। शुक्र भी आपका डेवलप अच्छे हैं, तो इस कंडीशन में मंगल शुक्र जब अच्छे होते हैं तो फिजिकल फिटनेस इंप्रूव करते हैं, सीमन क्वालिटीज़ इंप्रूव होती है। इस कंडीशन में लॉन्ग लाइफ होती है, उम्र से कम दिखते हैं, चमक रौनक अल-, अलग होती है। इसके अलावा लग्जरीज कंफर्ट्स अच्छी होती है, एनर्जीज कभी ख़त्म नहीं होती, करेज ख़त्म नहीं होती और जीवन में सुख सुविधाएँ या अच्छे रहन सहन खान पान की जो योग्यताएं हैं वो और इम्प्रूव ही होती है, कभी कम नहीं होती। तो ये कॉम्बिनेशंस अच्छे हैं। सबसे कम एरिया जो ले रहे हैं वो अपर पोजीशंस में सैटर्न एंड जुपिटर ले रहे हैं। तो इस कंडीशन में आपके पास नॉलेज तो बहुत रहेगा लेकिन उसको शो नहीं कर पाएंगे या यूटिलाइज़ करने में डिफ़िकल्टीज आएगा। सैटर्न कम एरिया ले रहे हैं तो सुबह उठने में भी और कोई भी काम के पूर्ण होने में भी बहुत देरी होगी या तकलीफ आएगी। जुपिटर के ऊपर में आपकी एक आड़ी रेखा जा रही है। ये आड़ी रेखा आपको बहुत ही अच्छा स्पिरिचुअल कनेक्शंस दे देगी। इस कंडीशन में आपका एकाएक बहुत ज़्यादा रुझान ध्यान बढ़ेगा और आपका पूजा पाठ ऐसा रहने वाला है कि वो भले ही दो या पाँच मिनट का ऊपर बहुत फुली डेडिकेटेड रहेगा। स्पिरिचुअल कनेक्शन स्ट्रांग होना, दयालुपन आना और सोशल वर्क में इन्वॉल्व होना, ये सब कॉम्बिनेशन धीरे धीरे आएंगे। इधर पे क्या है कि अभी साइंस बनने बाकी हैं, जैसे स्क्वायर का साइन इधर पे आना बाकी है, ट्रायंगल का या स्टार नक्षत्र का चिन्ह यहाँ बनना बाकी है। तो ये चिन्ह अगर बनते हैं और जितनी जल्दी बनते हैं उतना अच्छा प्रॉस्पेरिटी, प्रॉपर्टीज़ और सोसाइटी में स्टेटस आपका अच्छा इस्टेब्लिश हो जाएगा। ओवरऑल जुपिटर ठीक है, आड़ी रेखा है, बच्चे बहुत लायक निकलते हैं। शनि की स्थिति में आड़ी रेखा भी है, आपको मूड स्विंग का इश्यूज़ है और आप इमोशनल हर्ट जब भी होंगे तब आप इमीडिएट डिसीजंस लेंगे और then after thinking करेंगे। तो इस कंडीशन में सैटर्न को ठीक रखने के लिए ज़्यादा कुछ एफर्ट डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आपके नेचर में ही है, मल्टीपल थिंकिंग, मल्टीपल इंटरेस्ट या मल्टीटास्किंग नेचर। सैटर्न के लिए बस एक सजेशन यही रहेगा कि कोई भी एक रिचुअल आप फॉलो कर लीजिए और सैटरडे टू सैटरडे कुछ भी खिलाइए, या चाय प्योर सैटर्न के कारक हैं तो वो भी आप पिला सकते हैं मज़दूरों या निम्न वर्ग के लोगों को।
मेहनती लोगों को। तो ये ये चीज़ क्या करेगा कि जो सैटर्न आपको बार बार मन विचलित कर रहे हैं, लोनलीनेस या सैडनेस फील करा रहे हैं, आइसोलेशंस में कई मरतबा ले जा रहे हैं, उन सारी चीज़ों से आप बच सकेंगे। बाकी आप दिल के साफ और दयालु कृपालु निश्चित यहाँ दिखाई दे रहे हैं। आड़ी रेखाओं का भी लक लाइन पे बहुत कोई असर नहीं पड़ रहा है, क्योंकि लक लाइन की स्ट्रेंथ ठीक है, थोड़ी बहुत रेखा डेफिनेटली बिखर रही हैं जो कंफर्म करती हैं कि रिजल्ट ऑन टाइम मिलना मुश्किल होता है या सेटिस्फेक्शंस मिलने में डिफ़िकल्टीज होती है, बट पैसों की, वेल्थ की या अपॉर्चुनिटीज़ की ऐसी किसी भी तरह की मेजरली कमी आपके पाम में नहीं है। सूर्य के ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पर भी स्क्वायर का साइन है, लेकिन ये स्क्वायर कनेक्टेड जो है वो इस तरीके से है जिसमें क्रॉसेस के साइन बहुत ईजिली बन पा रहे हैं। तो ये जो सूर्य है वो उतना अच्छा फिर नहीं रिस्पॉन्ड कर पाता है, और इस कंडीशन में जीवन में सब कुछ होने के बावजूद भी प्रॉपर नेम, रिस्पेक्ट, फेम मिलना मुश्किल होता है। इसलिए इसका रेमेडी करना करियर इस्टेब्लिशमेंट के लिए ज़रूरी है। और ऊपर में जो त्रिशूल जैसे चिन्ह है ये कंफर्मेशन देते हैं कि एक से ज़्यादा माध्यम से पैसा आएगा या नाम शोहरत कमाएंगे या ओल्ड एज में सफल हो पाएंगे। मरकरी की स्थिति ऑब्वियस बहुत अच्छी है, अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी है और बायफोर के किस तरीके के sign good sense of humours को बिल्ड करते हैं। हार्ड लाइन में जब डबल, अ, यहाँ पर लाइन चलती है तो ये इमोशन फीलिंग में फ्लक्चुएशन और हेल्थ इश्यूज देते हैं जो इन फ्यूचर आएगा अप्रॉक्स 43-44 के बाद में। तो वो चीज़ ना आए तो इसके लिए अभी से भी ध्यान रखना है। और हार्ट लाइन जब जुपिटर की तरफ जाती है तो चाह करके भी बुरा नहीं कर पाते और दिल के बहुत साफ होने के कारण भी अपनी गलती भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसके अलावा जो मस्तिष्क रेखा है उसकी स्थिति देखी जाए तो ठीक है आपकी, इसने भी आपको मेंटल स्ट्रेसेस दिए हैं समय समय पर। जैसे यहाँ पर पूरे आइलैंड के फॉर्मेशंस अवेलेबल हैं। ये आइलैंड जो स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर, ये 32 के एज से लेकर के 38 एंड 9 के एज तक है। और आइलैंड जब भी होता है माइंड लाइन पे तो वो पूरा का पूरा समय स्ट्रेस, वरीज, एंजाइटीज, फियर और अपने तरीके से किसी भी काम को ना बनने के द्वारा जो भी वरीज आती है कि जैसे आपने कोई प्लानिंग की, डिसीजंस लिया, आपने कुछ सोचा, उसके जस्ट विपरीत ही काम हो रहा है तो थोड़ा वरी होता है, उस चीज़ को भी ये दर्शाता है। मोर ओवर ये जो आइलैंड है ये सैटर्न एंड सन दोनों के मिड में है, तो मेंटल स्ट्रेस तो आया ही, मानसिक बोझ तनाव तो आया ही, सैटर्न और सन दोनों के इन्वॉल्वमेंट के कारण करियर में डिस्प्यूट्स भी आया या डिफ़िकल्टीज आई। लेकिन ये आइलैंड जैसी आपका ख़त्म हो रहा है, इसके जस्ट बाद में आपकी माइंड लाइन का स्ट्रेंथ आप देखिए क्या स्मूथली एकदम रन हो रहा है और मल्टीपल बायफोर के साइन, यानी अब जो आप खाली बैठे हैं या खाली जो बैठेंगे ये आपको नए आइडियाज़ देगा, क्रिएटिव बनाएगा, ऑर्गेनाइज वे से काम करेंगे, मैनेजमेंट इंप्रूव करेगा और अगर बिजनेस में जाते हैं तो चांदी चांदी हो जाएगी आपकी।
कोई डाउट है ही नहीं, क्योंकि माइंड लाइन डिक्लाइन है, वो डीप थिंकिंग आपसे कराएगा, इमेजिनेशंस ग्रेड देगा और ऊपर की तरफ उठने वाली ये रेखा बिजनेस लक या सेंस देगी। तो इस कंडीशन में अपॉर्चुनिटी ग्रैब करेंगे और उन सारी चीज़ों से पैसा जनरेट होगा। और मरकरी लाइन जो क्रॉस करके गया है ये लक तो दे ही रहा है अपने आप में। अब उतना मेंटल स्ट्रेस वरीज यानी आपको नहीं आने की संभावनाएँ पूरी के पूरी मौजूद है। और, और ज़्यादा विकास जो काम में आपके होगा ये आने वाले दो या तीन साल के अतिरिक्त में बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। लाइफ लाइन के ऊपर में साफ साफ देख सकते हैं कि multiple self made luck line progressive lines निकली है। आपने हाथ पांव धो करके मेहनत किया है अपने जीवन में उन्नीस बीस से लेकर के कम से कम अट्ठाईस की उम्र तक लगातार आप लगे रहे अपने काम में और अपने एफर्ट्स पे बहुत भरोसा किया और उसके द्वारा ही आपको सफलता मिलती भी रही हमेशा। आपकी लाइफ में बहुत सारे लोग आए और बिछड़ के चल गए, छोड़ के चल गए, उसका ये ये सिग्नेचर होता है। लेकिन वो छोड़ के गए तो और अच्छा हो गया लाइफ में, और ज़्यादा प्रगति हो गई, और ज़्यादा मजबूत हो गए, और ज़्यादा लाइफ स्टे, स्टेबल हो गई। तो ये सिलसिला चलता आया है, अभी भी चल ही रहा है, लेकिन आगे चल के ऐसा कोई और अनदर कॉम्बिनेशन नहीं है, तो ये अच्छी बात है क्योंकि एनर्जीज डिस्टर्ब नहीं होती फिर इसमें। इसके अलावा एक छोटे से लेवल का आइलैंड का साइन है जो हेल्थ और फैमिली के रिगार्डिंग स्ट्रेस को इंडिकेट कर रहा है थर्टी टू से लेकर थर्टी फोर के मिड में। और सेल्फ मेड लक लाइन और स्ट्रांगली अभी आपकी अवेलेबल हो रही है करेक्ट थर्टी नाइन में, फोर्टी टू फोर्टी थ्रीज में और फोर्टी फाइव सिक्स में भी, और उसका तो मरकरी लाइन ही निकल गई है। तो लाइफ लाइन की क्वालिटी में ये है कि लाइफ लाइन थोड़ा बिखरा ज़रूर है, लेकिन इसके कंपैरिजन में जो सपोर्टिव लाइन से एक तो वो इम्प्रूव हुई है और लक लाइन भी इम्प्रूव हुई है। तो ये ज़रूर रहेगा कि जिम्मेदारी रहेगी, भागा दौड़ी रहेगी, लेकिन खुशी, संतुष्टि, साथ, प्रेरणा, ये सारी चीज़ें भी रहेगी। जन्म स्थान से दूर भी जाने की संभावना अच्छी खासी हैं और लंबी आयु शुक्र के कारण है ही, क्योंकि ये हीलिंग अच्छा करते हैं। और बहुत ज़्यादा ही तनावपूर्वक समय रहा थर्टी सिक्स सेवन के एज तक। उसके बाद की स्थिति में उतना तनाव या बाधाएँ आपको नहीं आएगा क्योंकि वरीज लाइन है ही नहीं। शुक्र के ऊपर में आड़ी रेखाएं फैमिली के रिगार्डिंग भी स्ट्रेस वरीज दे जाती है। जो व्यक्ति जैसा वैसे एक्सेप्ट करिए, ग्रेटिट्यूड रखिए। क्रिस्टल की माला पहन सकते हैं या क्रिस्टल का ब्रेसलेट भी पहन सकते हैं। ये चीज़ें क्या करेगा क्रिस्टल बेसिकली, और कोई भी क्रिस्टल, उसमें कोई भी पाबंदी नहीं है। ये क्रिस्टल आपको बहुत ही शांत करेगा, बहुत ही पैशनेट बनाएगा। और इस कंडीशन में जो भी रिलेशंस के रिगार्डिंग इश्यूज अगर आते हैं तो उनको बहुत हल्के में लेंगे आप, उसके लिए बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं हो जाएंगे या स्ट्रेस वरीज या ओवर नेगेटिव थिंकिंग नहीं करेंगे। ये चीज़ कर लीजिए। ये चीज़ अगर नहीं होती है तो शुक्रवार के दिन हमेशा किसी भी मंदिर में जा कर के गुलाब का फूल दे सकते हैं, इत्र भी दे सकते हैं, परफ्यूम्स का यूज़ अपने नेक के ऊपर कर सकते हैं, तो उससे भी रिलेशंस इम्प्रूव होते ही हैं।
थॉट अच्छे जनरेट होते हैं, स्ट्रेस वरीज ख़त्म होती है। वैसे आपका शुक्र है बहुत अच्छा, बस इसको थोड़ा और साफ या क्लीन करने की ज़रूरत है। इसके बाद और ज़्यादा रॉयल्टी और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और पीस एंड हैप्पीनेस इंक्रीज होगा आपको। केतु की स्थिति हथेली में ठीक जा रही है, अभी कोई स्पेसिफिक साइन नहीं है, इन फ्यूचर होगा फिश सिंबल का तो अच्छा माना जाएगा सडन गेन और प्रोग्रेस के लिए। चंद्र के ऊपर में क्रॉसेस के साइन है, आपके अंदर अननेसेसरली फियर, डाउट्स और रेस्टलेसनेस आ रहा है। शिव जी की किसी भी तरह से आराधना करना ठीक रहेगा। समय पर सोना, यानी दस हद से हद साढ़े दस ग्यारह सो जाना और सुबह कम से कम पाँच बजे तो उठना ही। चंद्र को अच्छा करता है। दूध से बनी चीज़ें अधिकतर डोनेट करना, चाय भी उसमें आ गया एक तो, और इस कंडीशन में पानी का बहुत उपयोग करना, पानी खूब पीना आपको किसी भी तरह के रेस्टलेसनेस से ख़त्म भी करेगा और शिव जी की किसी भी तरह की आराधना भी शांति प्रदान करेगी। मनी ट्रायंगल है, बहुत अच्छा है। अभी कोई स्पेसिफिक साइन इधर बन सकता है तो आपको फॉरेन से बहुत अच्छा कोई लाभ मिल सकता है। और लेफ्ट हैंड में भी हम देख सकते हैं कि फिंगर के बीच में गैप्स मेंटेन है और ये इस बात को कंफर्म करते हैं कि आप बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट, एक्सपेंसिव और ज़िद्दी इंसान हैं। और फिंगर की लेंथ एट the end यहाँ पर अच्छी ही है, लेकिन बस इसमें इश्यूज सिर्फ इतने हैं कि जो दोनों हथेली में मंगल से कनेक्शन हो रहा है हार्ट लाइन का, ये आपको जल्दबाजी हड़बड़ी में हर काम से नुकसान दे जा रही है। तो इसलिए पेशेंस के साथ दूरदर्शिता रख करके कोई भी काम करने से लाभ है। माइंड लाइन इधर भी डिक्लाइन है, बट बायफोर का साइन है, multi talented, multitasking nature, multiple working capability आपके अंदर बचपन से ही बिल्ड अच्छी है। मून लक लाइन का कॉम्बिनेशन है success आफ्टर मैरिज या बर्थ प्लेस से दूर success और मन का सारा काम होने की पूर्णतः संभावनाएं मौजूद हैं। दोनों हथेली में जो लाइफ लाइन है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हुई है, तो आपके हेल्थ में इम्प्रूवमेंट होना, हेल्थ में डिफ़िकल्टीज बिल्कुल नहीं होना, वो हार्ट लाइन पे डेफिनेटली प्रॉब्लम दिखा है लेकिन उसका रेमेडी भी आपको बता दिया गया, तो इसलिए सुधार होगा, लाइफ की क्वालिटी इंप्रूव होगी, समय बहुत अच्छा अपने फैमिली को दे पाएंगे, कनेक्शन अटैचमेंट फैमिली के अच्छे हो पाएंगे, पर्सनल एंड प्रोफेशनल रिलेशंस आपके अच्छे से मेंटेन हो पाएंगे फ्यूचर में, यानी आने वाले दो तीन साल में, तीन साल के अतिरिक्त। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।